हेलो स्टुडेंट्स, पिछले लेक्चर में हमने बकेट टाइप कैलोरीमिटर के बारे में दिसकेशन किया था, और आज की वीडियो में हम सेपरेटिंग कैलोरीमिटर के बारे में दिसकेशन करेंगे. जिनने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है क्रिप्यास चैनल सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों में शेयर करें तो हमारे पास में यह सेपरेटिंग कैलोरी मिटर है यह आपका सेपरेटिंग कैलोरी मिटर है जिसमें outer chamber है this is the outer chamber और ये के inner chamber है और इसके उपर एक perforated cup है perforated cup में यहाँ पर holes है और ये एक cup type के shape में है तो जब हमको steam का dryness fraction पता करना है जैसे कि आपको पता है कि calorie meter का काम यहाँ पर dryness fraction पता करना है किसी भी wet steam का dryness fraction पता करना कितना उसमें fraction है vapor form की steam का यानि x dryness fraction यानि mass of steam divided by total x का मतलब है mass of steam divided by total जितना भी आपका quantity of steam है wet steam में जिसमें mass of steam प्लस mass of liquid water है तो इसको समझने के लिए हम सबसे पहले देखें यह आपको main steam है जिसमें से हम sample एक sample tube के द्वारा ले रहे हैं और यह जो इसकी flow है वो control valve के द्वारा इसको control किया जा रहा है यहां से steam control valve के open करने पे steam यहां पर आके इस perforated cup पे टकराती है टकराने के बाद में यहां पर जो heavier particles का liquid है यानि की जो liquid state में है वो यहां पर accumulate होके नीचे यहां पर जो already water है उसके अंदर आ जाता है और जो हमारी steam है that is the vapor condition में जो हमारा part है वो यहां से इस movement होके बाहर के chamber से move होके नीचे की तरफ से होता हुआ नीचे एक और bucket calorie meter है उसके अंदर आके यह condense हो जाता है तो यहां से हमारा liquid part अलग हो गया और यहां से हमारा vapor part अलग हो गया इस वाले का जो आपका liquid accumulate हुआ है उसका mass हम इस scale के दवारे पता कर सकते हैं और साथी साथ पे यहां पर जो हमारा steam वाला part है क्योंकि अब यह भी यहां पर condense हो गया है जो बाहर से steam हाई यह उसका mass भी अपन पता कर सकते हैं इस तरीके से हम dryness fraction that is mass of steam जो की यहां पर आपकी नीचे की तरफ में है divided by mass of steam जो नीचे से मिलिया है अपने मिला है अपने को प्लस जो mass of liquid जो है अपना water का form में जो था liquid form में था उसके द्वारा हम x की value पता कर सकते हैं अब इसकी यह कब use होता है it is used for highly wet steam जब steam बहुत wet होती है तब हम इस type के calorimeter का use करते हैं और यह it gives higher value of dryness fraction as compared to actual value of dryness fraction यह जो आपका calorimeter है उसकी accuracy जो है इतनी appropriate नहीं है और यह आपकी higher value देता है as compared to the actual value वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर steam के साथ साथ में water particles भी निकल जाते हैं तो यह जो MS की value है वो बढ़ जाती है क्योंकि उसके अंदर liquid के particles भी साथ में आ गए हैं एक बस इसका फायदा यह है कि यह अदर जो पिछला आपकी calorimeter है उससे थोड़ा सा as compared to them वो थोड़ा सा fast होता है तो यह आपके separating calorimeter की आपकी पूरी total working है Thank you